हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ केक। तो आज मैं दो तरह का केक बनाऊँगी। एक तो बनाऊँगी मैं कटोरी वाला और एक cupcake बनाऊँगी। कप में बनाऊँगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं, जिस प्याले में हम लोग चाय पीते हैं ना, मैं उसी में बनाएँगे। तो एक तो बिस्किट से बनाएँगे और एक बनाएँगे सूजी से। दोनों केक बहुत ही मज़ेदार, टेस्टी बनता है, बच्चों का मनपसंद केक है। तो यहाँ पे देखिए, मैं बिस्किट ली हूँ, ये हैप्पी हैप्पी बिस्किट है। अब इसे तोड़ के डाल दिए हैं जार में, एक चम्मच डाल डाल दिए हैं चीनी, क्योंकि ये थोड़ा मीठा रहता है ना बिस्किट, तो हमें चीनी ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम इसे पीस लिए हैं। अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा सा दूध डालेंगे हम और इसे हम घोल लेंगे अच्छी तरह से। तो यहाँ चम्मच से ही ये घुल जाएगा अच्छी तरह से, और अगर थोड़ा बहुत बिस्किट रह भी गया है ना तो ये दूध के साथ अच्छी तरह से देखिए पूरा मैश हो गया। तो हमें इस तरह का बैटर चाहिए। ये कंप्लीट हो गया है, अब इसे हम साइड में रखते हैं और कप को थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। तो चारों को ग्रीस कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा सा हम आटा छिड़क देंगे, ताकि जब हम केक निकालेंगे ना तो थोड़ा सा निकालने में हमें आसानी हो, बहुत आसानी से ये निकल जाए इसलिए। तो इधर मैं गैस पे रखी हूँ, कढ़ाई को गर्म हो रहा है और इसमें बेकिंग सोडा डाल दिए, जो खाने वाला सोडा रहता है ना, मीठा सोडा, वो डालने के बाद मिक्स कर ली हूँ। अब हम क्या करेंगे, चारों केक में दो दो या तीन चीज़ चम्मच डाल देंगे इसमें इसका बैटर को, ताकि ये पूरा ऊपर तक फिल नहीं करेंगे, नहीं तो फिर ये ओवर हो जाएगा जब ये पकेगा फूलेगा तो। तो आधा आधा कप ही डालेंगे हम, दो या तीन चम्मच से ज़्यादा नहीं डालिएगा जब आप बनाइएगा तो। अब हम क्या किए, सभी में डाल दिए हैं। अब इसी तरह अच्छी तरह से इसको हम सेट कर लेते हैं थोड़ा सा। ऐसे डिप करने से क्या होगा ना, अच्छी तरह से ये अंदर तक चला जाएगा। और ऊपर से थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह भी कुछ डाल सकते हैं। और उधर जो कढ़ाई में रखी हूँ गैस पे, वो अच्छी तरह से गर्म हो गया है, तो उसे हम मीडियम फ्लेम पे गर्म किए हैं। आप क्या करेंगे, इसमें एक स्टैंड लगाए हैं, एक प्लेट डाल दिए हैं और चारों कप को इसमें हम सेट कर देंगे और इसे 20 से 25 मिनट तक ढक के हम पका लेंगे। पहले तो मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे इसे, उसके बाद कुछ 10 या 15 मिनट के बाद इसे हम लो कर देंगे। तो यहाँ था टोटल 25 मिनट तक हम इसे रखे थे केक को, और देख सकते हैं ये कितनी अच्छी तरह से फूल के ऊपर तक आ गया है। और आपको मैं चेक करके बता रही हूँ, देख सकते हैं पूरा क्लीन आया है टूथपिक। अब हम इसे डिमोल्ड कर लेंगे। पहले तो इसे पूरा अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम निकाल लेंगे। तो ये हमारा cupcake बन के रेडी हो गया है। और बिस्किट से इसमें कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ बिस्किट को मैश करना है। दूध या पानी से आप इसे घोल दीजिए, थोड़ा सा मीठा सोडा डाल दीजिए और ये हमारा केक बन के रेडी हो गया है। बच्चों का फेवरेट है और ऐसे भी चॉकलेट केक हो गया ये।
तो ये था मेरा cupcake, आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी कैसा लगा आप लोग ज़रूर से कमेंट कीजिएगा। अब हम यहाँ पे बनाएंगे दूसरा केक। देख सकते हैं देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है और पूरा सॉफ्ट बना है ये, तो आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पे बनाएंगे हम कटोरी वाला केक। ये भी बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो यहाँ पे मैं छः सात कटोरी का कटोरी वाला बनाई थी केक में। तो ये देख सकते हैं पूरा रुई के जैसा वाइट और कितना अच्छा बना है। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, बहुत जल्दी ये भी बन के तैयार हो जाता है। तो दोनों केक हम बिना ओवन का ही बनाए हैं, जिसके पास ओवन नहीं है वो भी केक बना के आसानी से खा सकता है। और पूरा रुई के जैसा देख सकते हैं आप कितना स्पॉन्जी बना है, कितना अच्छा बना है। तो यहाँ पे मैं सूजी ली हूँ एक कटोरी, ये है चीनी पीसा हुआ एक कटोरी, ये मिल्क पाउडर है आधा कटोरी और दही है एक कटोरी। अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्सी जार में हम घोलेंगे। तो पहले तो मैं दही को डाल देती हूँ, उसके बाद डाल देंगे सूजी, चीनी सभी को डाल के और मिल्क पाउडर सभी को डाल के इसे हम मिक्सी को चला लेंगे। थोड़ा सा दो तीन बार इसे रुक रुक के हम चला लेंगे। और थोड़ा सा पानी डालूँगी, दही जिस कटोरी में दही था ना उसी में मतलब टोटल हम आधा कटोरी पानी डालते हैं। पहले तो दही था एक कटोरी, आधा कटोरी और पानी डाल देते हैं। डालने के बाद हम इसे मिक्स करेंगे और इसका घोल रेडी हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा अभी लग रहा है गाढ़ा जैसा, तो थोड़ा सा और हम डाल देंगे दो तीन चम्मच, मतलब टोटल ना आधा कटोरी हम इसमें पानी डालते हैं। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा रेसिपी को, तभी तो आप लोग को मेजरमेंट समझ में आएगा कि कैसे हम इसे बना रहे हैं। तो यहाँ पे डाल दिए हैं, ये देख सकते हैं हमारा घोल रेडी हो गया है। ये आप लोग को थोड़ा सा भी पतला लग रहा होगा, लेकिन सूजी है ना, तो सूजी कुछ देर के बाद फूलने के बाद ये थोड़ा ठीक हो जाता है। तो इसे हम ढक के दस या पंद्रह मिनट तक रखेंगे ताकि ये सूजी हमारा अच्छी तरह से फूल जाए और हम तब तक दूसरा काम भी कर लेते हैं। तो इसे साइड में रखे हैं हम। यहाँ पे कटोरियाँ लिए हैं, ये है फ़िलहाल के लिए तो पाँच ही है, लेकिन अगर और बच जाता है पाँचों में डालने के बाद तो और कटोरियाँ ले लेंगे हम। तो सभी को अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे, इसमें भी थोड़ा सा आटा छिड़क के और इसको हम सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया है ना ठीक, पहले से, पहले तो कितना पतला लग रहा था लेकिन अभी ये गाढ़ा हो गया है। तो इसमें हम तीन चम्मच डालेंगे ऑयल, ये रिफाइंड ऑयल है। तीन चम्मच डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे विनेगर फ्लेवर के लिए। तो यहाँ पे हो गया है। अब इसमें वनीला एसेंस डाल रहे हैं, एक चम्मच डालेंगे हम। आप जिस फ्लेवर में बनाना चाहते हैं, अगर इलायची फ्लेवर में बनाना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं आप। डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, ये पूरा परफेक्ट हो गया। शुरू थोड़ा पतला था लेकिन ये कुछ पंद्रह मिनट रखने के बाद ये पूरा परफेक्ट हो गया, जैसा कि हमें इसका घोल चाहिए था। ये हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे इसको फुलाने के लिए अच्छे तरह से हम इसमें इनो डाल रहे हैं। एक चम्मच इनो डाल देंगे, मतलब एक पैकेट जो आता है ना इनो का, वो पूरा डाल दिए हैं हम। अब इसमें थोड़ा सा विनेगर डाल देंगे हम इनो के ऊपर, ताकि ये अच्छी तरह से एक्टिवेट हो। अब इसको हम इसको हम मिक्स कर देंगे। बस हल्के हाथों से करना, ओवर मिक्स नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं कटोरियों में डाल देती हूँ, आधा आधा कटोरी डालेंगे सभी में। और उधर गैस में मैं रखी हूँ कढ़ाई में पानी, पानी में ही इसे हम पकाएंगे। पहले तो ऐसे ही पकाए थे, लेकिन इसे हम पानी में पकाएंगे। तो यहाँ पे इस कढ़ाई में तीन ही कटोरी आट रहा है, तो इसको पका लेते हैं। ये भी पच्चीस या तीस मिनट लगेगा इसको पकने में, या फिर ये अगर पानी अच्छी तरह से उबल रहा है, मतलब आपका फ्लेम कैसा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये बीस मिनट में भी पक के रेडी हो जाता है। ये हो गया, इसे निकाल लिया। इसी तरह करके जितने भी छः सात कटोरियों में होता है ना, सभी को मैं बना के रेडी कर ली हूँ यहाँ पे। अब इसे निकालना भी बहुत आसान है। ये बनने के बाद ना अपने आप ही छोड़ देता है कटोरी या जिस चीज़ में भी बना रहे हैं आप। तो देख सकते हैं कितना अच्छा परफेक्ट निकला है, कितना देखने में भी अच्छा लग रहा है, कटोरी भी पूरा साफ़ सुथरा है। तो ये था मेरा दूसरा कप कटोरी वाला। आप लोग को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा।